नमस्कार दोस्तों, GKArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन TGT परीक्षा 2021 इतिहास और चैप्टर का नाम है सैयद एवं लोदी वंश और ये Part-63 है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, इसका हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट भी बना दिया गया है TGT इतिहास के नाम से। उसमें पिछले जितने भी इसके Part-62 है उसको भी आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, इसमें सैयद वंश का अंत करने वाला शासक था। तो इसमें पूछा जा रहा है कि सैयद वंश के अंत करने वाला, सैयद वंश का अंत करने वाला शासक क्या नाम था? तो सैयद वंश का अंत करने वाला शासक का नाम था बहलोल लोदी। आंसर हो जाएगा ए, बहलोल लोदी। तो बहलोल लोदी जो है सैयद वंश का अंतिम शासक थे जिसका नाम था अलाउद्दीन आलम शाह। यानी सैयद वंश का जो अंतिम शासक था उसका नाम था अलाउद्दीन आलम शाह। और इसका कार्यकाल देखा जाए तो 1443 से 1451 ईस्वी तक था, जो सैयद वंश का अंतिम शासक था। लोदी ने इसे गद्दी से उतार कर एक नई वंश की नींव डाली थी जिसका नाम था लोदी वंश। तो अंत करने वाला कौन था? बहलोल लोदी। ये इसमें आंसर होगा करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 2 है, लोदी वंश के शासक किस जाति या प्रदेश से मूलतः संबंधित थे? तो यहाँ पूछा है कि लोदी वंश के किस जाति या प्रदेश से मूलतः संबंधित थे। तो ये संबंधित थे किससे? विशुद्ध अफगानी, या इसको कह सकते हैं अफगान या पठान से। आंसर इसमें हो जाएगा सी, विशुद्ध अफगानी या कह सकते हैं अफगान या पठान से। क्वेश्चन नंबर 3 है, तैमूर प्रतिनिधि खिज्र खां द्वारा संस्थापित राजवंश को सैयद वंश क्यों कहा जाता है? तो सैयद वंश क्यों कहा जाता है? तो इसमें आंसर हो जाएगा बी, खिज्र खां पैगंबर का वंशज था। यानी खिज्र खां पैगंबर का वंशज था, इसलिए जो है स्थापित राजवंश को सैयद वंश कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर चार है, आगरा शहर का निर्माण करवाया था। तो आगरा शहर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो आगरा शहर का निर्माण कराया गया था सिकंदर लोदी द्वारा। आंसर हो जाएगा इसमें सी, सिकंदर लोदी द्वारा। तो सिकंदर लोदी द्वारा जो है आगरा शहर की स्थापना की गई थी। यह स्थापना की गई थी कब? 1504 ईस्वी में। और आगरा शहर स्थापना करने का मुख्य उद्देश्य था कि राजपूतों को जो है नियंत्रण रख सके राजपूतों के ऊपर। क्वेश्चन नंबर पाँच है, लोदी युग की स्थापत्य कला का सर्वश्रेष्ठ नमूना कौन सा है? लोदी युग की स्थापत्य कला का सर्वश्रेष्ठ नमूना कौन सा है? तो इसमें आप सब ऑप्शन ढूंढना है कौन सा इसमें नमूना सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। तो वह है मोठ की मस्जिद। आंसर हो जाएगा ए, मोठ की मस्जिद। अगर इसकी बात करें मोठ की मस्जिद की, तो इसका निर्माण करवाया था सिकंदर लोदी ने। और यह जो है मस्जिद लोदी स्थापत्य शैली का बहुत ही सुंदर उदाहरण है। और ये एक विशाल मस्जिद है जिसमें अग्रभाग में पांच मुख्य मेहराब प्रवेश द्वार भी उपलब्ध है इसमें। क्वेश्चन नंबर छः है, बहलोल लोदी किस प्रांत का गवर्नर था? तो बहलोल लोदी जो है किस प्रांत का गवर्नर था? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, लाहौर का। किसका था? लाहौर का। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सल्तनत की राजधानी दिल्ली से आगरा स्थानांतरित की थी? तो दिल्ली से आगरा स्थानांतरित की थी, उस सुल्तान का नाम बताना है। तो उसका नाम था सिकंदर लोदी। आंसर हो जाएगा सी, सिकंदर लोदी। तो सिकंदर लोदी ने जो आगरा नगर की स्थापना की थी, इसका मुख्य उद्देश्य था वहाँ पर जो राजपूत शासकों को नियंत्रित करना, इसलिए अपनी राजधानी जो है दिल्ली से कहाँ लाया था? आगरा स्थानांतरित करके लाया था सिकंदर लोदी ने। क्वेश्चन नंबर आठ है, रैयते आला की पदवी धारण की। तो रैयते आला की पदवी किसके द्वारा धारण की गई थी? तो इसमें आंसर हो जाएगा सी, खिज्र खां द्वारा। रैयते आला खिज्र खां द्वारा धारण की गई थी पदवी रैयते आला। क्वेश्चन नंबर नौ है, गुलरुखी गुलरुखी नाम से कविताएं लिखने वाला सुल्तान था। तो गुलरुखी नाम से कविताएं लिखने वाला सुल्तान था, तो उस सुल्तान का क्या नाम था? तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, सिकंदर लोदी। गुलरुखी नाम से कविताएं लिखने वाला शासक का नाम था सिकंदर लोदी।
तो ये जो है एक उपनाम से कविताएं लिखता था, गुलरुखी नाम से, सिकंदर लोदी। क्वेश्चन नंबर दस है, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने यह घोषणा की थी कि राजा का कोई सगा संबंधी नहीं होता है? यानी कि राजा का कोई सगा संबंधी नहीं होता है। तो वो शासक का नाम था इब्राहिम लोदी। आंसर हो जाएगा इसमें डी, इब्राहिम लोदी। यानी दिल्ली के जो सल्तनत के लोदी वंश का जो शासक था उसका नाम था इब्राहिम लोदी, और उसका कहना था कि राजा का जो है कोई सगा संबंधी नहीं होता है। यह लोदी वंश का अंतिम शासक था इब्राहिम लोदी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित सल्तनत शासकों में से कौन अफगान मूल के थे? तो दिल्ली सल्तनत के जो कौन से ऐसे शासक थे जो अफगान मूल के थे? तो अभी आपके एक ऊपर क्वेश्चन कराए हैं कि विशुद्ध अरबी या अफगानी, तो ये थे लोदी वंश। आंसर हो जाएगा डी, लोदी वंश। तो लोदी वंश के जो शासक थे वो मूलतः जो है अफगानी थे एक प्रकार से। क्वेश्चन नंबर बारह है, महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में परास्त किया था? तो महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में परास्त किया था? तो ये युद्ध का नाम था खातौली का युद्ध। खातौली का युद्ध, और यह युद्ध लड़ा गया था पंद्रह सौ अठारह ईस्वी में। खातौली का युद्ध पंद्रह सौ अठारह ईस्वी में लड़ा गया था ये खातौली का युद्ध। और इसमें एक तरफ राणा सांगा थे और दूसरी तरफ इब्राहिम लोदी, इनके मध्य हुआ था। हालांकि इस युद्ध में इब्राहिम लोदी जो है ये पराजित हुआ था, इब्राहिम लोदी पराजित हुआ था इस युद्ध में, और महाराणा सांगा की विजय प्राप्त हुई थी। तो ये हुआ था पंद्रह सौ अट्ठारह ईस्वी में खतौली का युद्ध। क्वेश्चन नंबर तेरह है, दिल्ली की राजगद्दी पर अफगान शासकों के शासन का निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है? तो अफगान शासकों के शासन का जो है कालानुक्रम पूछ रहा है कि इसमें कौन सा एक कालानुक्रम सही है। तो सबसे पहले अगर बात करेंगे तो इसमें बहलोल लोदी खां, उसके बाद सिकंदर शाह और उसके बाद इब्राहिम लोदी था। तो बहलोल खान लोदी, इसका कार्यकाल अगर देखा जाए तो चौदह सौ इक्यावन से, इसे कार्यकाल याद रहेगा तो आ सकता है, चौदह सौ नवासी ईस्वी तक था। किसका? बहलोल लोदी का। इसके बाद जो कार्यकाल आता है सिकंदर लोदी का, नवासी से कितना था? सत्रह तक, पंद्रह सौ सत्रह तक था। नवासी से पंद्रह सौ सत्रह तक सिकंदर लोदी का था।
और इसके बाद जो लास्ट शासक था इब्राहिम लोदी, और इसका कार्यकाल था 1517 से 1526 ईस्वी तक इब्राहिम लोदी का। ये क्रम है इसका, सबसे पहले बहलोल खान लोदी, उसके बाद सिकंदर शाह, उसके बाद इब्राहिम लोदी। सी आंसर होगा इसमें तेरह का। क्वेश्चन नंबर चौदह है, किस मध्ययुगीन सुल्तान को आगरा शहर की नींव डालने एवं उसे सल्तनत की राजधानी बनाने का श्रेय जाता है? तो ये श्रेय जाता है किसको? तो ये जाता है सिकंदर लोदी को। भी इस, इसी पर चर्चा हुई थी कि पंद्रह सौ चार में स्थापना किया था आगरा नगर की और दिल्ली से अपनी राजधानी आगरा ले गया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित सुल्तानों में से कौन अन्न के ऊपर कर समाप्त करने के लिए जाना जाता है? तो अन्न के ऊपर कर समाप्त करने के लिए जाना जाता है, उस सुल्तान का नाम है सिकंदर लोदी। आंसर हो जाएगा D, Sikandar Lodi. Question number सोलह है, इनमें से कौन गुलाम वंश का नहीं है? तो इनमें से कौन जो है गुलाम वंश का नहीं है? तो वह है इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी गुलाम वंश का नहीं, इसमें डी आंसर हो जाएगा। इसके अलावा बलबन था गुलाम वंश में, इल्तुतमिश भी था, कुतुबुद्दीन ऐबक था, तीनों थे ये किससे? गुलाम वंश से। डी आंसर होगा, इब्राहिम लोदी गुलाम वंश से नहीं था, लोदी वंश से था ये। क्वेश्चन नंबर सत्रह है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित वंशों को इस क्रम में दिल्ली पर शासन किया था, नीचे दिए कूट का सही उत्तर इसमें चयन करना है। तो सही उत्तर इसमें चयन करना है कि खिलजी वंश कब था, लोदी वंश कब था, सैयद वंश कब था, गुलाम वंश कब था। तो इसके लिए आपको शासन आपको याद करना पड़ेगा कि गुलाम वंश अगर देखा जाए इसमें तो ये था बारह सौ छः से कब तक, नब्बे ईस्वी तक गुलाम वंश, या इसी को दास वंश कहा जाता है। और अगर बात करते हैं इसमें खिलजी वंश की, तो खिलजी वंश था बारह सौ नब्बे से बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस ईस्वी तक खिलजी वंश था। और इसके बाद आता है सैयद वंश। तो सैयद वंश का अगर शासनकाल देखा जाए तो चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन ईस्वी तक था सैयद वंश का, चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन ईस्वी तक सैयद वंश का। और इसके बाद लोदी वंश का था आपका चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक। ये क्रम है, इसका डेट याद करेंगे। तो अगर डेट मिलाएंगे तो इसमें सही क्रम आपका हो जाएगा, पहले गुलाम वंश बारह सौ छः से यानी चौथा, उसके बाद एक चार एक, फिर तीसरा हो जाएगा सैयद वंश, फिर लास्ट में लोदी वंश। इसका क्रम अगर बैठाएंगे तो इसका आंसर हो जाएगा डी, डी इसमें करेक्ट आंसर होगा क्रम में। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।